जैसा कि आप सब जानते हैं, Lok Sabha इलेक्शन जो है वो होने जा रहे हैं। हमारे साथ सैयद ज़ीशान मौजूद हैं, जो कि पेशे से एडवोकेट हैं और पिछली बार एमपी के इलेक्शन लड़ चुके हैं और इस बार भी इलेक्शन लड़ने के मूड में है। लेकिन दिक्कत ये आ रही है कि फॉर्म जो फिल करना है उसे फिल करने के लिए इन्हें अनंतनाग जाना पड़ेगा। रहते ये पुंछ में है और मुगल रोड पे बर्फबारी हो चुकी है और उसकी वजह से वो रोड बंद हो चुकी है। और 10 से 19 तक का टाइम था नॉमिनेशन फाइल करने का, लेकिन 4 दिन ऑलरेडी गवर्नमेंट हॉलीडेज हैं, हो चुके हैं और अब जो है मुगल रोड बंद हो गई है। इसी चक्कर में ये कह रहे हैं कि ये चाहते हैं कि जो ये इलेक्शंस हैं ये थोड़ी सी आगे कर दिए जाए। तो जीशान से जानते हैं। जीशान, मुझे बताइए कि क्या दिक्कतें आ रही हैं आपको अपने पुंछ इलाके में, परेशानी क्या आ रही है?
परेशानी केह् आवा करदी ऐ तुहानू?
सबसे पहले मैं टीएसएल का टीम का शुक्रिया अदा करता हूं जो वक्तन फ़वक्तन हमारी आवाज़ आला हुक्काम तक पहुंचाते हैं।
जी।
जिस तरह के आपको पता है कि जमहूरियत का जश्न, फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी जो है वो हमारे हिंदुस्तान में मनाया जा रहा है और उसी संदर्भ में अनंतनाग राजौरी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी में भी इलेक्शन होने हैं थर्ड फेज में।
बिल्कुल।
और ये इलेक्शंस का जो स्केड्यूल है इसमें 10 तारीख से लेके 19 तारीख तक का वक्त दिया गया है जिसमें हमें अपने नॉमिनेशंस फाइल करने हैं।
बिल्कुल।
और आप देखें कि 4 दिन तो इसमें छुट्टी रही और उसके बाद अब मुगल रोड हो चुकी है बंद। मैं आपको बताता चलूं कि जब डिलिमिटेशन कमीशन यहां पर मुआयना करने के लिए Jammu Kashmir का आया था, तब भी मैंने डिलिमिटेशन कमीशन के सामने ये मांग रखी थी कि आप जम्मू पुंछ पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी से हमें हटाकर अनंतनाग के साथ लगाने की कोशिश तो कर रहे हैं क्योंकि ड्राफ्ट आ चुका था, लेकिन बदकिस्मती ये है कि जो हमारी वेदर कनेक्टिविटी, जो हमारी रोड कनेक्टिविटी जम्मू के साथ है वो हमारी कश्मीर के साथ नहीं है।
बिल्कुल।
मुगल रोड जो है वो भी ऑल वेदर रोड नहीं है और वहां पे 6 से 8 महीने तक जो है वहां पे बिल्कुल बंद रहती है रोड और हमारा राबता जो है वो मुनकता हो जाता है वैली का और पीर पंजाल का। बदकिस्मती से हमारी बात तब नहीं सुनी गई और डिलिमिटेशन कर दी गई।
बिल्कुल।
और जो हमें खदशा था, जो हमें शक था, वही आज प्रूव हो रहा है कि आप देखें कि अगर यूनियन गवर्नमेंट को या Election Commission ऑफ इंडिया को कोई selected member parliament house of people के अंदर लेके जाना है, जिस तरह उनका लेफ्टिनेंट गवर्नर है, तब तो इलेक्शन करवाने की कोई जरूरत ही नहीं है मुझे लगता है। लेकिन अगर वो चाहते हैं कि 19 लाख इलेक्टोरेट इस पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी में है और वो अपना वोट कास्ट करें, वो अपने लीडर्स से मिलें और उनके जो जो उनके कैंडिडेट्स हैं वो उन तक पहुंचे, उसके लिए चाहिए साहब टाइम। ये टाइम जो है थर्ड फेज में इलेक्शन जो ये लोग करवा रहे हैं, मुझे लगता है कि इससे जो कैंडिडेट्स हैं ना तो वो रिटर्निंग ऑफिसर तक पहुंच पा रहे हैं, ना ही वो आवाम तक पहुंच पा रहे हैं। वो तो और जमहूरियत का जश्न है, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये Election Commission ऑफ इंडिया की कि वो फ्री एंड फेयर ट्रायल्स को कंडक्ट करें। फ्री एंड फेयर ट्रायल कब कैसे कंडक्ट होगा जब तक मेरे जैसे नौजवान लोग या जो भी लोग मुतमन्नी है इलेक्शन लड़ने के, वो अपने रिटर्निंग ऑफिसर तक नहीं पहुंच पाएंगे। दूसरी बात जो इससे भी इंपॉर्टेंट है कि क्या अनंतनाग पीर पंजाल सीट इस वक्त सबसे हॉट सीट नहीं मानी जा रही Jammu Kashmir की। अगर मानी जा रही है तो सबसे ज्यादा भेदभाव भी उसी सीट के साथ क्यों किया जा रहा है? कैंडिडेट्स पार्टीज अपने अनाउंस कर रही हैं, लेकिन उनके क्रेडेंशियल्स भी तो लोगों के सामने आने चाहिए ना। हमें भी मौका मिलना चाहिए कि हम अवाम के बीच में जाके इन लीडरों के बारे में पूछें कि ये लीडर्स तो पहले से लेजिस्लेटर्स थे, पार्लियामेंटेरियंस थे, ये लोग पहले भी हमारी रहनुमाई कर चुके हैं, तो इनने पहले कौन से तीर मारे जो ये अब मारेंगे? तो हमें मौका तो मिलना चाहिए लोगों के बीच में जाके ये बात रखने का। अगर आपने वन साइडेड इलेक्शन करवाना है फिर तो स्केड्यूल की भी कोई जरूरत नहीं है, सीधा कैंडिडेट को डिक्लेयर कर दीजिए this is the winner candidate, तो बात खत्म। बदकिस्मती ये पीर पंजाल की आवाम की होगी अगर हमें टाइम को एक्सटेंड ना किया गया Election Commission के द्वारा और हमें टाइम ना दिया गया कि हम अपने लोगों के बीच में जाके उनसे बात कर सकें और फैसला कर सकें कि हमें इलेक्शन लड़ना है नहीं लड़ना है, लड़ना है तो किन मुद्दों पे लड़ना है। मुद्दों, मुद्दे जो हैं इस वक्त दिखाई नहीं दे रहे हैं। ये हमारा
सियासी
हां वकील साहब, जि'यां तुसें गल्ल कीती ऐ भई सड़क बंद होई गेई ऐ ते तुस फार्म नहीं भरी सकदे। अगर अस जिस जि'नें स्टेटें च बर्फबारी होंदी ऐ, जे सारियां स्टेटां गै इ'यां करङन भई बर्फ पेई गेई जी, सड़क कोई बड़ा बड्डा मसला नहीं ऐ। जिन्नै फार्म भरन जाना होंदा ऐ ओह् नैशनल हाईवे जेह्ड़ा अपने अपना जम्मू श्रीनगर जरनैली सड़क ऐ ओह्दे उप्पर बी जाई सकदा, केह्ड़ी मुश्कल गल्ल ऐ।
बड़ी अच्छी बात आपने कही है और इसी बात पे मैं आपको कहूं कि जुगल किशोर शर्मा जी ने हाउस ऑफ पीपल Lok Sabha एक पवित्र मंदिर में खड़े होकर कहा था कि अब जो पुंछ के लोग हैं वो हवाई चप्पल पहनकर चापर पर जो है जम्मू से पुंछ का सफर कर रहे हैं, कि हेलीकॉप्टर सर्विसेज जो है वो शुरू कर दी गई हैं। बदकिस्मती से वो झूठ बोल रहे थे और हेलीकॉप्टर सर्विस शुरू होने से पहले जो थी वो वहां पर इफेक्ट हो चुकी थी, बंद हो चुकी थी। आज ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है Election Commission ऑफ इंडिया की कि अब जो हेलीकॉप्टर चला सकते हैं, जिन लोगों ने Jammu Kashmir के स्टेट एक्सचेकर को लूटा है वो लोग तो कहीं से भी जाके वहां पे पहुंच जाएंगे, लेकिन मेरे जैसा जो नौजवान है उसके लिए मुश्किल है। हमारे पास फाइनेंशियल क्राइसिस है, हमारे पास लोगों के पहुंचने के लिए टाइम कम है, हमारे पास रिटर्निंग ऑफिसर के पास जाने के लिए टाइम कम है, और 800 किलोमीटर का ट्रैवल अगर मैं करके जाऊंगा मेरी तो लक ही टूट जाना महाराज, तो फिर मैं कंपेन कदूं करनी है।
दस दा लेइयै ते उन्नी तक्कर बड़े दिन होंदे न, बड़े दिन होंदे न, थोड़े नहीं होंदे हैन।
ठीक
और तुस मिगी एह् दस्सो भई इस बारी मिगी लगदा भई तुंदा मूड नहीं ऐ खड़ोने दा, चाहे ब्हाना तुप्पा दे ओ भाई।
सर, बात सर, सर बात ये है, सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि अगर मुद्दे, अगर मुद्दों पे इलेक्शन होगा, हमारे लिए, हम नौजवान हैं, हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि नौजवानों के लिए क्या मैनिफेस्टो है, गरीब के लिए क्या मैनिफेस्टो है, एम्प्लॉय वर्ग के लिए क्या मैनिफेस्टो है, क्या क्या वादे जो है वो हमारे साथ कैंडिडेट्स करेंगे। लेकिन बदकिस्मती से इस वक्त तक मुद्दों की तो कोई बात ही नहीं कर रहा है। इलेक्शन में जब तक मुद्दा ही नहीं होगा, आप हिंदू मुस्लिम के नाम पे इलेक्शन कंडक्ट करवाएंगे, वो तो फिर जमहूरियत की हार होगी, वो डेमोक्रेसी का फेलियर होगा कि हम लोग मुद्दों से हटकर राजनीति करेंगे कम्युनलिज्म पे, हम राजनीति करेंगे रीजनलिज्म पे, हम उस रीजनलिज्म की राजनीति के खिलाफ, कम्युनलिज्म की राजनीति के खिलाफ एक Jammu Kashmir एक जम्मू कश्मीरी की बात करने वाले लोग हैं। और हम चाहते हैं कि तमाम लोगों को बिला लिहाज मजहब और मिल्लत, रंग और नस्ल वो वोट कास्ट करना चाहिए।
वकील साहब, जि'यां तुसें मुद्दे, मुद्दे, मुद्दे दी गल्ल कीती ऐ ते मुद्दे चुक्कना विपक्ष दा कम्म ऐ। क्या तुसें लगदा भई Jammu Kashmir च कोई विपक्ष ऐ?
मुझे ये लगता है कि अगर विपक्ष होता तो 2019 को जो फैसला 5 अगस्त को आया, उसके बाद से लेके आज तक Jammu Kashmir की आवाज जो है वो कम से कम कोई टेबल टॉक करके ही जो है डायलॉग के जरिए ही है यूनियन ऑफ इंडिया ने सुनी होती और कोई मसला हल हुआ होता। हमारा स्टेटहुड रिस्टोर करने का जो बात थी, ये ऑनरेबल होम मिनिस्टर ने फ्लोर ऑफ पार्लियामेंट पे कही है कि हम इस स्टेट को रिस्टोर करेंगे। मेरा मुद्दा ये है कि मेरी स्टेट को तार तार किया गया है, दो यूनियन टेरिटरीज में डिवाइड किया गया है, तो मेरी स्टेट की रिस्टोरेशन होनी चाहिए। मेरा पार्लियामेंट में जाना इसलिए जरूरी नहीं है कि मैं वहां जाके कोई प्रोटोकॉल एंजॉय करूंगा। मेरा जाना इसलिए जरूरी है ताकि मैं आंखों में आंखें डाल के सत्ता पक्ष से बात कर सकूं कि किस तरह से हमारी 200 साल पुरानी डोगरा स्टेट को जो है वो दो यूनियन टेरिटरीज में डिवाइड किया गया और उसके बाद आज तक तीन साल चार साल गालिबन हो चुके हैं, आप देखें कि आज तक हमारा स्टेटहुड रिस्टोर नहीं हुआ, हमारा कैडर खत्म कर दिया गया।
ज़ीशान जी, मुझे एक बात, एक बात बताइए कि अ, सियासी माहौल कैसा आपके Rajouri-Poonch-Anantnag वाली तरफ?
सियासी माहौल दिन ब दिन बिगड़ता भी जाता है, बनता भी जाता है। It all depends on the political will of the candidates who are contesting the elections. जैसा सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए ये है कि मुद्दों पर बात हो। जैसा मैंने पहले कहा, हम लोगों को क्या मजबूरी है, हमें पता है कि हम जीतेंगे या हारेंगे, ये रब ने डिसाइड करना है।
नहीं, मुद्दे पर तुसें रोका दा कौन है, बोलो ना।
लेकिन कैसे बोलें सर, कैसे बोलें जब तक हम किसी स्टेज पर आके, इस वक्त इलेक्शन का दौर है, लोग सुन रहे हैं कि लीडर क्या कह रहा है, लोग सुन रहे हैं कि पॉलिटिशियन क्या कह रहे हैं, लेकिन इन लोग, ये तो आजमाए हुए तरकश के तीर है ना सब।
क्यों
इन आजमाए हुए लोगों में जब तक हम जैसे नौजवान लोग नहीं आएंगे तो फिर बात कौन करेगा नौजवान की?
नहीं नहीं, लोग ओह् जेह्ड़े अगर तुस नेईं आवा दे ते ओह् तुंदी मजबूरी है, पॉलिटिकल पार्टी दी मजबूरी थोड़ी है।
आप, हम, हम कब नहीं आए सर, हम,
क्योंकि अगर हम अगर अस पॉलिटिकल पार्टी दी गल्ल करचै, नेशनल कॉन्फ्रेंस कोल बी कैंडिडेट है, उ'नें अपना डिक्लेयर कीता दा। कांग्रेस ने बी अपना कैंडिडेट जेह्ड़ा ऐ ओह् इंडिया गठबंधन च न, आपूं बिच्चें उंदा होई सकदा। पीडीपी ने अपना कैंडिडेट जेह्ड़ा डिक्लेयर करी ओड़े दा। उंदे कोल ते कैंडिडेट हैन ते ओह् डिक्लेयर करी सकदे न, भाई उंदियां पार्टियां न, उंदी केह् मजबूरी ऐ भाई तुसें गै अपना कैंडिडेट अनाउंस करङन,
हाँ, बहुत अच्छा सवाल सर आपने किया है, बहुत बहुत, हाँ, बहुत अच्छा सवाल आपने किया है।
और वो करेंगे भी क्यों आपको?
इस पे मैं आपको एक जवाब देना चाहता हूं। हमने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई है 2014 में जिसका नाम है हक इंसाफ काउंसिल।
तो आप उस, उस
हमने यही देखा है इस गांधीनगर के रीजन में, क्योंकि यहां से सत्ता चलती रही है पिछले 70 साल में, कि लीडर का बेटा जो है वो पैदा होते साथ ही चेयरमैन होता था किसी बोर्ड का। आज हम पढ़े लिखे नौजवान हैं, हम नहीं चाहते कि कोई सोने का चम्मच लेके आए और हम पर राज करे। ये जमहूरियत है और इसमें एक मजदूर के बेटे का भी उतना ही हक है इस इलेक्शन में कंटेस्ट करने का जितना एक राजे के बेटे का है। या ये जो ऑटोक्रेसी से खानदान यहाँ पे चल रहे हैं, ये जो खानदानी राज यहाँ पे चल रहा है, उसके अगेंस्ट कौन उठेगा? आज बीजेपी तो बड़ी बड़ी बातें करती थी, लेकिन जिस वक्त भारतीय जनता पार्टी को मौका मिला Jammu Kashmir के अंदर हुकूमत बनाने का, तो यही महबूबा मुफ्ती उनके सामने थी और इन्हीं के साथ उन्होंने हुकूमत बनाई। तो उसके बीच में ट्रस्ट डेफिसिट में कौन लोग मारे गए? धोखाधड़ी किस लोगों के साथ हुई? मेरे साथ हुई। मैं उस वक्त 25 साल का था, आज मैं 32 साल का हूं।
आप दोबारा दो- दोबारा तुस खड़ोई जाओ अपने इलैक्शन च, जितदे हो ते तुस भाई अपना स्हाब कताब करो फिर।
जीत हार जो है वो परमात्मा की जात देती है, हमारा यकीन है परमात्मा में, लेकिन हर दौर में ये देखा जाता है कि जब भी गलत हो रहा था कि उस वक्त खड़ा कौन था, उस वक्त आवाम की आवाज कौन उठा रहा था। हार जीत मायने नहीं रखती, मायने ये रखता है कि आप कितनी ताकत से जो है इन साम्राज्य ताकतों का जो है वो मुकाबला करते हैं, ये जरूरी है। और मुझे लगता है कि हम सब लोगों को मिलके, मीडिया का बहुत बड़ा रोल है, कम से कम मुद्दों पे बात की जाए। नौजवान आप देखें परेशान है, जितनी भी रिक्रूटमेंट्स यहाँ पे हुई सब स्कैम की शिकार हैं, और उन लोगों, कौन कौन लोग उसमें मुलव्वस थे, स्केप गोट्स तो इन्हें बना लिए, लेकिन जो बड़े बड़े मगरमच्छ इस सिस्टम में बैठे हुए हैं जिनने हमारी नौकरियां खाई हैं, उन लोगों तक आज तक हाथ नहीं पहुंचा।
खीरी सवाल है कि हुन फार्म भरन जाना अनंतनाग जां नेईं?
बिल्कुल सर, अगर इलेक्शन डेफर होते हैं और हमें मौका मिलता है वहां तक पहुंचने का तो जरूर लड़ेंगे और जीतेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया। अगर इ'नेंगी मौका थ्होंदा ऐ इलैक्शन लड़ने दा, की के इंदे जज्बात इंदे अंदर बड़े न, मुद्दे उप्पर आधारित एह् राजनीति करना चांह्दे न, पर लग्गा करदा ऐ कि अगर इ'नेंगी, की के मुगल रोड उप्पर बर्फ पेई गेदी ऐ, उद्धर एह् जाई नहीं सकदे हैन, ते जे बाया जम्मू जंदे न ते आखा दे भाई मिगी लक्का गी पीड़ होंदी ऐ। हून फैसला इ'नें गै करना ऐ कि इलैक्शन लड़नी ऐ जां नेईं।